अस्सलाम वालेकुम, I hope आप सब खैरियत से हैं। तो आज हम बात करेंगे Elevate बैंकिंग ऐप की। ये एक बैंक इटसेल्फ तो नहीं है, लेकिन एक यूएस बेस्ड बैंक है। ये उनकी तरफ से एक एप्लीकेशन लॉन्च की गई है और इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट है हमारी Freelancing Community को। इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आपके पास यहाँ पे एक तो बैंकिंग का एक नया सोल्यूशन आ गया जिसमें आप यूएसडी में अपने लिए जो है डॉलर्स रिसीव कर सकते हैं अपने वर्किंग कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, या freelancing के जो प्लेटफॉर्म्स हैं, Upwork हो गया, फ्रीलांसर हो गया, इसके थ्रू भी। और इसकी सेटअप की कोई sign-up कॉस्ट नहीं है, डेबिट कार्ड भी इनकी तरफ से आपको फ्री मिल जाता है जो आप यूज़ कर सकते हैं अपनी ऑनलाइन परचेजिंग वगैरह के हवाले से भी। अच्छा, ये मोबाइल के थ्रू ही sign-up होता है और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि सिर्फ मोबाइल के थ्रू ही sign-up नहीं होता, इसको डाउनलोड करना भी बहुत आसान है। अगर आपके पास आईओएस है तो आप एप्पल का जो ऐप स्टोर है वहाँ से इसको Elevate ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आप एंड्रॉयड यूज़र हैं तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छा, sign-up का प्रोसेस क्या है? ये आपके सामने एप्लीकेशन ओपन हुई हुई है, आपने सिंपली sign-up को क्लिक करना है और पहले आपने अपने लिए एक ईमेल एड्रेस लिखना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं अपना ईमेल एड्रेस लिख लेता हूँ। <coughs> यहाँ पे मैंने अपना ईमेल एड्रेस लिख लिख लिया है iCloud.com। तो हमारे पास देखते हैं कोई कोड रिसीव होगा। अभी हम अपना ईमेल चेक कर लेते हैं। हाँ जी, तो Elevate की तरफ से हमारे पास एक वेरिफिकेशन कोड भी आ चुका है और ये कोड है 547253। तो हमने लिख दिया 547253। अच्छा, ये कोड हमारे पास आ चुका है। इसके बाद इसने पूछा है कि आप अपनी नेशनैलिटी बताएं हमें। तो नेशनैलिटी हमारी Pakistan है, तो हमने Pakistan चूज़ किया। इसके बाद ये पूछ रहा है कि फ़िलहाल आप कौन सी कंट्री में बेस्ड हैं। तो कंट्री भी मैंने अपनी Pakistan बताई है क्योंकि मैं Pakistan में बेस्ड हूँ, और आप लोग भी जहाँ पे बेस्ड होंगे आपने अपनी कंट्री वही वही कंट्री को ही यहाँ पे चूज़ करना है, ठीक है। इसके बाद आपने यहाँ पे कंटिन्यू क्लिक करना है। अच्छा, इसके बाद ये हमारे से कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन लेगा जो आपके आईडी कार्ड या passport के के लिहाज से मैच होना ज़रूरी है। हमने कंटिन्यू चूज़ किया। अच्छा, अब ये first name, last name, middle name, ये सारी चीज़ें इसने पूछी हैं, तो हम अपना नेम एंटर कर लेते हैं यहाँ पे बेस्ड ऑन the CNIC या passport. तो हमने अपना नेम एंटर किया। अच्छा, <coughs> डेट ऑफ बर्थ और कंट्री ऑफ बर्थ, तो पहले हमने ईयर यहाँ पे चूज़ किया, ठीक है, मंथ चूज़ किया और हमने यहाँ पे डेट चूज़ कर ली एज़ पर द CNIC। अच्छा, इसके बाद कंट्री ऑफ बर्थ आपके passport पे भी मेंशनड होता है, आपको वैसे भी पता होता है, आपने इसको एंटर कर लेना है। इसके बाद आपने अपना वो एड्रेस प्रोवाइड करना है जो आपके लोकल बैंक के स्टेटमेंट में अवेलेबल हो। फॉर एग्जांपल मेरा HBL के बैंक में अकाउंट है, जब मेरा हबीब बैंक में अकाउंट है, तो उसकी स्टेटमेंट पे जो मेरा एड्रेस है ना, वो एड्रेस होना चाहिए। मैं पास्ट में कराची रहा हूँ, मेरा पुराना अकाउंट चल रहा है, तो मैं वहीं का कराची का एड्रेस अपना यूज़ कर लेता हूँ। अच्छा, ये हमने अपना एड्रेस टाइप किया, फर्स्ट लाइन। सेकंड लाइन में फिर जो रिमेनिंग इन्फॉर्मेशन है इसको हम एंटर कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल ब्लॉक 17 गुलिस्तान जौहर, और इसके बाद सिटी हमारी कराची हो जाती है और पोस्टल कोड 75290। आपको अपने एरिया की इन्फॉर्मेशन पता होगी, बैंक के स्टेटमेंट से डेटा मैच होना ज़रूरी है, आपने नेक्स्ट कर देना है। अच्छा, एम्प्लॉयमेंट के बारे में पूछा है कि आप क्या करते हैं, तो फॉर एग्जांपल आप फ्रीलांसर हैं तो आपने फ्रीलांसर चूज़ कर लेना है। और आप अपनी सर्विसेज कौन सी इंडस्ट्री में दे रहे हैं, यहाँ पे देखिए फ्रीलांसर तो मल्टीपल टाइप ऑफ सर्विसेज दे रहा है ना। अब फॉर एग्जांपल आप रिटेल ट्रेड में दे रहे हैं तो आपने ऑनलाइन रिटेल ट्रेड का ऑप्शन चूज़ कर लेना है और नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद आपने अपना फ़ोन नंबर प्रोवाइड करना है जिस पे आपके लिए एक ओटीपी हो सकता है रिसीव हो। अच्छा, हम इसमें ना बैक नहीं कर सकते, बैक करेंगे ना तो सारी चीज़ें ज़ीरो से स्टार्ट हो जाती हैं, तो फ्लो में होना बहुत ज़रूरी है। आपने अपने लिए पासवर्ड सेट कर लेना है फिर, ठीक है। अच्छा, अभी कह रहे हैं कि हम आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन मज़ीद चा-, चाहते हैं और आ-, यानी we need to collect information और how you plan to use your account, यानी कि आप अपने अकाउंट को किस तरह से और किस पर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे। फॉर एग्जांपल हमने कहा हमने सैलरी रिसीव करनी है तो मैंने सैलरी रिसीव का ऑप्शन चूज़ किया और इनके काफ़ी एक लेंथी टर्म्स एंड सर्विसेज है, यानी इसको वैसे तो आइडियली तो हमें रीड करना चाहिए पर कोई भी आजकल रीड नहीं करता। एनीवेज हम इसको एग्री कर लेते हैं, वैसे बेहतर है कि इसको रीड करें उसके बाद एग्री करें। अच्छा, अभी हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आ जाता है तो फिर हम देखते हैं हम, हमसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन क्या ली जा रही है। जी, अभी डेटा लोड हो रहा है तो एनीवेज हम देखते हैं। ठीक है, हमने नोटिफिकेशंस को येस किया। अब इनको हमारे बायोमेट्रिक चाहिए हैं तो बहरहाल चलें हम फेस आईडी चूज़ कर लेंगे। अच्छा, we need to, we need additional information to verify your identity, तो ठीक है हम देख लेते हैं इनको क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए। इन्हें हमारा सी एन आई सी या passport चाहिए मोस्ट प्रोबेबली। एनीवेज हम देख लेते हैं। अच्छा, इनसे इन्होंने पूछा है कि आपका जो आईडी डॉक्यूमेंट है वो कौन सी कंट्री का है। फॉर एग्जांपल Pakistan से रेलेवेंट है तो मैंने यहाँ पे Pakistan चूज़ किया। अच्छा, आप ये देखें हमने यहाँ पे गवर्नमेंट आईडी का ऑप्शन चूज़ किया है जिसमें हमने जो है Pakistan अपनी कंट्री चूज़ की है और passport का ही हम ऑप्शन ले लेते हैं। तो ये हमारे passport का फ्रंट है जिसको इन्होंने कैप्चर किया है और हमने ऑप्शन चूज़ किया है यूज़ दिस फोटो। इसके बाद हमारा जो passport है ये भी प्रोसेस हो रहा है, देखते हैं। थोड़ा सा टाइम लेता है ये, जाहिर सी बात है, उसकी वेरिफिकेशन होती है और इसके बाद गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आता है। तो चलिए, अच्छा इनको दोबारा सेल्फी चाहिए हमारी।
अच्छा, अब ये हमारी जो सेल्फी इसने अभी एक क्लिक की है इसको प्रोसेस कर रहा है और देख लेते हैं कि वैलिडेट हो जाती है तो फिर हम नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। अच्छा, इसके बाद लास्ट स्टेप में पूछ रहे हैं कि जिस भी कंपनी के लिए, जिसके लिए भी आप काम कर रहे हैं उसका कोई तो वैलिड प्रूफ होगा ना, तो कोई तो कॉन्ट्रैक्ट होगा। अगर आप freelancing प्लेटफॉर्म के थ्रू कर रहे हैं तो उसकी इनवॉइसेज या स्टेटमेंट ऑफ वर्किंग होगी, और अगर आप किसी और फॉर एग्जांपल किसी रैंडम कंपनी के लिए भी काम कर रहे हैं इंटरनेशनल क्लाइंट के लिए, तो कोई तो कॉन्ट्रैक्ट होगा। तो यहाँ पे मेरे पास एक कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है तो मैं वो उस कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट भी यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। तो ये हमारे पास पूरा डेटा आ चुका है और अब मैंने लास्ट स्टेप में मेरे ख्याल से इसको सिर्फ सबमिट करना है। मेरे ख्याल से इसके बाद अकाउंट अप्रूव हो जाएगा। अच्छा, इन्होंने दोबारा से हमारा जो लास्ट डॉक्यूमेंट है इसको भी अभी वैलिडेट कर रहा है, तो देख लेते हैं इसके बाद मज़ीद कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर इतना ही था। इसके बाद जाहिर सी बात है एक से दो दिन बैंक लेते हैं वेरिफिकेशन में और कंफर्मेशन ईमेल आ जाती है। अच्छा, आइडेंटिफिकेशन, मेरी जो आइडेंटिटी है ये तो इन्होंने फ़ौरन कर ली है। इसके बाद अब ये फर्दर जो है वेरिफिकेशन कर रहे हैं। वंस ये वेरिफिकेशन हो जाएगी मेरे पास अकाउंट ओपनिंग की एक कंफर्मेशन ईमेल आ जाएगी और यही प्रोसेस है। तो फ़िलहाल इसके बाद आप इसको साइन आउट करके वेट कर सकते हैं। Thank you so much everybody. अल्लाह हाफ़िज़।